मधुबन के बाबा मुरली वाले आपका क्या कहना आपका क्या कहना ओम शान्ती आज 24 मार्च 2023 के साकार मधुर महवा के हैं आज मीचे-मीचे बाब दादा बुले मीचे बच्चे तुम रुहानी सोशल वरकर हो तुम्हें इस दुन्या को सुक शान्ती और पवित्रता से संपन बनाने के लिए अपना तनमन धन सफल करना है बाबा ने कहा मीठे बच्चे तुम रुहानी सोशल वर्कर हो तुम्हें इस दुनिया को सुक्षान्ती और पवित्रता से संपन बनाने के लिए अपना तन, मन और धन सफल करना है बाबा ने आज प्रश्न पूछा कि माया पर जीत पाने के लिए तुम बच्चों के पास कौन सा हथ्यार है उस हथ्यार को यूज करने की विधी क्या है और उत्तर में बाबा कहते माया पर जीत पाने के लिए तुम्हारे पास स्वदर्शन चक्र है यह कोई थूल हत्यार नहीं है लेकिन मन से मन मना भव हो जाओ हमसो सोहम के मंत्र को याद करो तो इस विधी से माया का गला कट जाएगा तुम मायाचीत बन चक्रवर्दी राजा बन जाएंगे मुर्ली का गीत है इस पाप की दुनिया से कहीं और ले चल ओम शांती तुम ब्रह्मा मुखवन शावली ब्रामन ही जानते हो कि ये कल यूगी पाप की दुनिया है और सत्य जरूर पुन्य की दुनिया है बच्चों को समझाया गया है जो मनुष्यपुन्य आतमाई होते हैं उनको अच्छा जन्म मिलता है और पाप आतमा को बुरा जन्म मिलता है अब यह तो है ही पाप आतमाईं की दुनिया यह ज्यान तुम बच्चों की बुधी में है शांतिधाम को ही परमधाम कहा जाता है यह है दुखधाम भारत सत्यु में सुखधाम था अब हमको शांतिधाम जाना है और फिर सुखधाम में आना है सुखधाम में पवितरता, सुख, शांती तीनों ही है और इस दुखधाम में है अपवित्रता दुख अशांती ये तीन चीजे समझ लेनी चाहिए जब भारत में तीनों चीजें हैं तब सुखधाम कहा जाता है और अब तुम तन मन धन सब कुछ बाप पर बली चड़ाते हो तन मन धन से तुम भारत की सेवा करते हो तन से भी सेवा की जाती है न तो सोशल वरकर तन की सेवा करते हैं कोई धन की सेवा करते हैं बाकि मन की सेवा इस दुनिया में कोई जानते ही नहीं मन मनाभव का अर्थ ही बाप आकर समझाते हैं मुझ परमपिता परमात्मा को याद करो जिससे तुमको सुख का वर्षा लेने का है मन मनाभव यानी सबकी बुध्धी बाप के साथ लगी रहे ऐसा दूसरा कोई मनुष्य है नहीं जो कह सके तो और सभी सेवा करते हैं मनुष्य कहते हैं मन शान्त कैसे हो अब मन और बुद्धी है आत्मा का उर्गस और यह कर्मिंदरीया शरीर के उर्गस है तो बाप बेट समझाते हैं स्वरधर्शन चकर को याद करो अपने बाप और सुख धाम को याद करो इस दुख धाम को भूल जाओ यह हुई मन की जो जो करेंगे वही माया पर जीत पाएंगे माया का सीर कट जाएगा ऐसे नहीं कि स्वदर्शन चक्र से कोई मनुश्य का सीर काटा जाता है देवताओं के ऐसे अलंकार होते नहीं जिससे कोई पाप हो मुनुष्य समझते हैं श्री कृष्ण ने स्वधर्शन चक्र से गला काटा था यह तो पाप का काम हो गया दिवताएं ऐसा काम करी न सके स्वधर्शन चक्र कोई का सिर काटने के लिए नहीं है यह है माया पर जीत पाने का स्वधर्शन चक्र फिराने से हम देवता बनते हैं माया पर जीत पा लेते हैं इसी स्वधर्शन चक्र से ही तुम माया पर जीत पाते हो यह तुम्हारा हत्यार है शंक है बजाने के लिए नौलेज मिली हुई है ना सिखलाते हैं स्वदर्शन चक्र कैसे फिर आओ तो तुम फिर चकरवर्ती राजा बन जाएंगे अब हम शांतिधम जा रहे हैं फिर सुखधाम आएंगे यह बाप ने सिखलाया है स्वदर्शन चक्रधारी बाप के सिवाई कोई बना न सके अब तुम इश्वर्त की वन्शावली हो फिर बनेंगे विश्नु की वन्शावली स्वदर्शन चक्र का अलंकार भी विश्नु को दिया हुआ है तुम हो पुरुशार्थी तुम जानते हो स्वदर्शन चक्र फिराने से हम देवता बनते हैं इसी स्वदर्शन चक्र से ही तुम माया जीत बनते हो ये तुम्हारा हथ्यार है शंक है बजाने के लिए नौलेज मिली हुई है ना सिखलाते हैं स्वदर्शन चक्र फिराओ कैसे फिराओ तो तुम चकरवर्ती राजा बन जाएंगे अब हम शान्तिधाम जा रहे हैं फिर सुखधाम में आएंगे ये बाप ने सिखलाया है स्वदर्शन चक्रधारी बाप के सिवाए कोई बना न सके अब तुम ईश्वर की वनशावली हो फिर बनेंगे विश्नु की वनशावली स्वदर्शन चक्र फिराने से हम विश्नु कु यह तो बहुत सहज है, कोई को समझाना। शान्तिधाम को याद करो, जो बाप का घर है, जहां से आत्माइं आती हैं, अभी तो नरक है, अब जाना है स्वर्ग में। बाप को याद करने से सब विकर्म विनाश होंगे। परंतु बाप से पूरा योग नहीं है, तो धारना नह और फिर कोई को समझा नहीं सकते तुम ब्रह्मा मुखवन शावली ब्रह्मा कुमार कुमारियां हो जो पवित्र रहते हैं वही बीके हैं जो पवित्र नहीं रह सकते हैं वह ब्रह्मा मुखवन शावली शिब बाबा का पूत्रा कहला नहीं सकते क्रोध लोब की बात अलग है परन्तु पवित्र रहना सके तो उनको ब्रामन कहना भी रॉंग है, वह ब्रामन कुल का है ही नहीं, जिसमें विकार हैं या विकार में जाते हैं, तुम समझा सकते हो, हम तो पवित्र रहते हैं, परन्तु कोई विकारी बन खराब हो जाते हैं, तो वह ब्रामन कहलाने के हकदा यहां आ नहीं विकार में जाना पतित पना है ऐसे पतित यहां आ नहीं सकते परन्तु कारणे अकारणे आने देना पड़ता है अभी देखो मकान पनाने वाले जरूर सब पतित लोग है ना परंतो ब्रामन लोग तो ये काम नहीं करेंगे तो उन्हों से काम लेना पड़ता है कोई मददगार बनते हैं तो रहने दिया जाता है वास्ता में पतित कोई रह नहीं सकता ये है पावन बनने की जगा पतित आएंगे तो जरूर तो भारत पावन था स्त्र पुरुष दोनों संपून निर्विकारी थे ना हम खुद उनों की महिमा करते हैं तुम हो अब संगम यूगी संगम पर बापा कर पतिस से पावन बनाते हैं विशे विकारों में जाने वाले को पतित कहा जाता है सन्यासी लोग विश को छोड़ते हैं तो पतित लोग उनको मा बाप कहते हैं कि मैं कल्प कल्प संगम पराकर पतित से पावन बनाता हूं लायक बनाता हूं पावन दुनिया का मालिक बनाते हैं स्वर्ग का मालिक तो स्वर्ग का रचैता ही बनाएगा ना बाप को समझाना पड़ता है देवताएं कितने धनके थे अभी तो सभी निधनके ह यह है दुखदाई दुनिया, सब एक दो को दुख देते रहते हैं, नमबर वन दुख है कामकटारी चलाना, जिससे आधिमद्य अंत दुख मिलता है, इस दुखदाम में कोई को शांते मिलना ही असंभव है, क्योंकि सारी दुनिया का कुश्चन है न, इतने सन्यासी पवित् तमो परधान हो गया है न, सिर्फ वहम पवित्र बनते हैं, इसलिए पतित मनुष्य उनकी सेवा करते हैं, भोजन देते हैं, महल आदि बना कर देते हैं, तो जो पवित्र बनते हैं, उनका नाम बाला होता है, बाप भी इन विकारों पर जीत पहनाते हैं, हम सो पूजे यह सब भूल गए हैं निर्विकारी देवी देवताओं की डिनायस्टी चलती है पूछेंगे वहां पैदायस कैसे होगी सो तो जरूर वहां की जो रस्म होगी वैसे ही होगी पहले तुम बाप से राजयोग सीख राजे भागे का वर्सा तो लो यह थोड़े पूछना होता है की बच्चे कैसे पैदा होंगी डिनायस्टी तो चलती है वह सन्यास है रजो परधान देवताओं का सन्यास है सतो परधान सन्यासी तो विकारों से जन्मले फर निर्विकारी बनने का पूरुशार्थ करते हैं वह है निर्विकारी दुनिया और यह है विकारी दुनिया वि बाप कितना अच्छा समझाते हैं, कितना अच्छा बनाते हैं, लक्षय तो बुधी में रहता है न, भगवान हमको आप समान भगवती भगवान बनाते हैं, तो गोया मास्टर भगवान हो गए, फिर देवता बनना है, मास्टर भगवान बन बाप की घर जाना है, जैसे वह प मनुष्य ऐसे बन पड़ते हैं जो पावन बनने के लिए गुरू करना पड़ता है आजकल तो विकारी पतित को भी गुरू कर लेते हैं गरस्ती पतित गुरू क्या पावन बनाएंगे? कुछ भी समझ नहीं है बाप को जानते ही नहीं यह है औरफन्स की दुनिया सत्यूग है धनी की दुनिया क्योंकि देवी देटा धर्म तो धनी ने सापन किया जब धनी के बने तब धन के हूँ अब तुम गौडली स्टूजेंट्स हो भगवान वाच एक अर्जुन परती तो नहीं था संजे भी था तो अब तुमको बाप की श्रीमत पर चलना है बाप कहते हैं श्रेष्ट बनो इस ड्रामा को भी समझना है वह ब्रह्मा विश्नु शंकर को भी क्रियेट करते हैं फिर उनको डारेक्शन देते हैं और फिर ब्रह्मा की माला बदल रुद्र माला फिर विश्णुकी माला बनेंगी बाप कहते हैं सिर्फ मुझ बाप को याद करो और स्वर्ग को याद करो तो ऐसे लक्षमी नारायन बन जाएंगे यह है सच्छी कमाई मनुश्यों को कर्मों अनुसार जन्म मिलता है अब बाप ऐसे श्रेष्ट कर्म सिखलाते हैं जहां है श्रीमत पर चल श्रेष्ट बनने की कमाई बाकी तो सभी मिट्टी में मिल जाना है देख अभिमान को छोड़ना है हम बाप के बने हैं जाते हैं बाप के पास यह आत्मा कहती है कि बाबा हम आपकी याद में रहे विकर्मों को काठी लेंगे फिर आप हमको स्वर्ग में भेज दोगे ना नर्क का विनाश स्वर्ग की स्थापना तो होती है ना महाभारी लड़ाई सामने है इससे भी मुक्ती जीवनमुक्ती के गेश्ट खुलते हैं यहाँ तो देखो बैठे बैठे बीमारी लग जाती है और वहां तो सदैव आराम ही आराम है यह दुह धाम है ना इसलिए पुरुशार्थ किया जाता है सुख धाम के लिए वहां माया है नहीं देह अभिमान होता नहीं समझते हैं हम आत्मा है यह शरीर अब बूढ़ा हुआ है दूसरा लेना है और वहाँ यह ज्यान नहीं रहता कि हम बाबा के पास जाते हैं यह ज्यान तुमको इस समय है हमको वापिस जाना है बाबा के पास और फिर बाबा स्वर्ग में भेज देंगे शरीर निर्वा अर्थ कर्म भी करते रहो तुम जितना आग्याकारी वफादार रहेंगे उतना उन्नती होगी श्रीमत से श्रेष्ट बनना है सपूत बच्चों का काम है बाप से पूरा वर्सा लेना अभी लेंगे तो कल्प कल्पांतर लेते रहेंगे अभी नहीं लिया तो कल्प कल्पांतर वर्सा ले नहीं सकेंगे तुम बच्चों के आगे सारी दुनिया कंगाल है सभी मिट्टी में मिल जाएंगे देवाला मार देंगे तुम सच्ची कमाई करते हो सच खंड के लिए बाप कहते हैं तुमको मेरे घराना है इसलिए उस घर को याद करो घर का मालिक ही बताते हैं कि तुम हमारे घर के मालिक थे अब फिर घर को याद करो ज्रामा पूरा होता है कितना सहज है अच्छा मीठे बीठे सिकीलदे बच्छो प्रती मातपिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चो को नमस्ते हम रूहानी बच्चो की रूहानी बाप दादाजी को दिलवाचान सिक्वा प्रेम से नमस्ते ओम, शांती, प्यारे बाबा, मीठे बाबा, मेरे बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा धारणा के लिए मुख्य सार है पहला पॉइंट है आग्याकारी, वफादार और सपूत बन बाब से पूरा वर्सा लेना है स्रीमत पर श्रेष्ट करम कर सची कमाई करनी है संपून निर्विकारी बन सच्चा ब्राह्मन बनना है पावन बन स्वयम को पावन दुनिया के लायक बनाना है बावनि वर्दान दिया एक बावन को अपना संसार बनाकर सदा हसने गाने और उड़ने वाले प्रसन चित भवव कहा जाता है दृष्टी से स्रिष्टी बदल जाती है तो आपकी रुहानी दृष्टी से स्रिष्टी बदल गई अभी आपके लिए बाव ही संसार है पहले के संसार और अभी के संसार में फर्क हो गया पहले संसार में बुध्धी बटकती थी अभी बाव ही संसार हो गया तो बुध्धी का भटकना बंध हो गया बेहत की प्राप्तियां कराने वाला बाव मिल गया तो और क्या चाहिए इसलिए हस्ते गाते उड़ते सदा प्रसन चितर हो माया रुलाए तो भी रोना नहीं स्लोगन है साफ दिल साफ हो तो मुराद हासिल होती रहेगी सर्व प्राप्तिया स्वतह आपके सामने आएंगी दिल साफ हो तो मुराद हासिल होती रहेगी सर्व प्राप्तियां स्वतह आपके सामने आएंगी ओम शान्ते और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी जरूर देखे